Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी का NEET 23 Counseling के लिए जो सिक्योरिटी अमाउंट डिपॉजिट हुआ था, यानी government के लिए यूआर ईडब्ल्यूएस के लिए 10,000 और ओबीसी एससी एसटी के लिए 5,000 और सभी कैटेगरी के लिए डीम्ड की कंडीशन में 2 लाख रुपए डिपॉजिट हुआ था, उसका रिफंड प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। काफी सारे पेरेंट्स के मेरे पास कॉल आए हैं, तो कुछ पेरेंट्स का अभी ये अमाउंट उनके बैंक अकाउंट में आ चुका है और कुछ पेरेंट्स का अभी जल्द ही आ जाएगा। तो इसका एमसीसी ने एक नोटिस भी दिया है, तो आइए पहले हम नोटिस के बारे में बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो ये 12 दिसंबर 23 का नोटिस है। इसमें ये लिखा गया है कि ये जो सिक्योरिटी अमाउंट का रिफंड प्रोसेस ये जल्द स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन ये स्टार्ट हो चुका है। कुछ पेरेंट्स के बैंक अकाउंट में ये अमाउंट आ चुका है। इसमें आगे लिखा है कि आपको ये जो बैंक अकाउंट है ये या फिर जो कार्ड है वो एक्टिव रखना है जिससे आपने पेमेंट किया है। अगर ये एक्टिव नहीं होता है तो ये रिफंड को आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो जाता है कि कौन से अकाउंट में ये रिफंड नहीं हुआ है, और फिर नए वाले रिफंड के लिए प्रोसेस के लिए नए जो आप बैंक अकाउंट नंबर देंगे उसमें एमसीसी को फिर मेल लिखेंगे, उसके लिए काफी लॉन्ग टाइम लग जाता है। तो आप अपना बैंक अकाउंट या कार्ड जो है वो एक्टिव रखें ताकि आपने जिस बैंक अकाउंट से ये पैसा डिपॉजिट किया था उसी बैंक अकाउंट में वापस आ सके। मैं पहले भी वीडियो में बता चुका हूं कि ये HHL life care company द्वारा ये पैसा रिफंड किया जाता है और ये उसी बैंक अकाउंट में पैसा रिफंड होता है जिससे आपने पेमेंट किया था। आपने कार्ड से पेमेंट किया या फिर क्रेडिट कार्ड से किया तो उसी क्रेडिट कार्ड को आपको एक्टिव रखना होगा जब तक आपका रिफंड नहीं आ जाता है उसमें, नहीं तो आपको प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है इसमें, क्योंकि आपका पैसा इसमें आपके अकाउंट में आएगा नहीं और फिर उसमें दोबारा ये जो आप नए बैंक अकाउंट देंगे उसके लिए काफी समय लग जाता है इसमें। हालांकि एमसीसी ने इसके बारे में अभी लिस्ट जारी नहीं की है कि कौन से अकाउंट में किस डेट को कितना पैसा किस ट्रांजैक्शन के तहत डाला गया है, ये लिस्ट एमसीसी द्वारा जारी की जाएगी, तब आप उस लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं। आप अपना बैंक अकाउंट एक बार चेक कर लें, हो सके तो आपके बैंक अकाउंट में ये रिफंड आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो ये प्रोसेसिंग में है। किसी किसी कैंडिडेट्स के अकाउंट के लिए दो दिन में ये वापस रिफंड आ जाता है, किसी में पाँच दिन भी लग जाते हैं, किसी में सात दिन लगते हैं। ये टोटल ट्वेंटी डेज़ का टाइम लिया जाता है। इसमें ट्वेंटी डेज़ के अंदर अंदर सभी कैंडिडेट्स का रिफंड बैंक अकाउंट में वापस आ जाता है। तो आप अपना बैंक अकाउंट चेक कर लें। अगर रिफंड आ गया है तो ठीक है, नहीं आया है तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। दो चार दस दिन के अंदर अंदर ये अमाउंट आपके अकाउंट में आ जाएगा। आपको अपना बैंक अकाउंट एक्टिव रखना है, कार्ड जिससे आपने पेमेंट किया था वो एक्टिव रखना है, यानी कि जिस सोर्स से आपने ये अमाउंट डिपॉजिट किया था वो आपको एक्टिव रखना है। जल्द ही एमसीसी की वेबसाइट पर एक लिस्ट पब्लिश की जाएगी, उसमें रोल नंबर वगैरह होंगे कैंडिडेट्स के और उसमें डिटेल्स होगी कौन से ट्रांजैक्शन के तहत ये पैसा आपके अकाउंट में आया है। तो वो लिस्ट जारी होने के बाद भी अगर आपका पैसा आपके अकाउंट में नहीं आया है, आता है तो आप एक बार बैंक से पता कर लें उसके बारे में। फिर भी नहीं आता है तो फिर आप एमसीसी को मेल लिख सकते हैं। मेल एड्रेस यही है finance MCC at life care H H L dot com. इस पर आप मेल लिख सकते हैं। ये जो फाइनेंस से एमसीसी का है लाइफ केयर, जो इसको आप मेल लिख सकते हैं अगर आपका अमाउंट नहीं आता है तो। तो आप अभी वेट कर लें। अभी जैसे ही लिस्ट जारी होगी उसमें आपका अगर नाम आ जाता है तो उसके बाद आप एक्शन लें अगर आपका अमाउंट नहीं आता है तो। ये जानकारी थी सिक्योरिटी अमाउंट के बारे में जो प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। इसके बारे में जो भी अपडेट और मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।